नमस्कार दोस्तों, Bankers Point आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग IBPS RRB PO clerk के लिए रीजनिंग का प्रीवियस ईयर का पेपर देखेंगे। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैं प्रीवियस ईयर के पेपर बहुत सारे आपको सॉल्व करने वाला हूँ, ताकि हम लोगों को एक तो पेपर का आइडिया लग जाए कि इस टाइप का पेपर आता है। दूसरा, जब प्रीवियस ईयर का पेपर सोल्व करते हो तो एक कॉन्फिडेंस लेवल भी अच्छा होता है कि हमें पता लगता है कि इस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, मैं कर पा रहा हूँ, नहीं कर पा रहा हूँ। एक अच्छे तरीके की टेस्टिंग भी हो जाती है और अगर हम लोग कर पाते हो तो एक कॉन्फिडेंस लेवल भी अच्छा होता है। ठीक है, दूसरा एक आइडिया लग जाता है कि भाई इस टाइप का पेपर आता है तो मुझे इस तरीके की तैयारी करनी चाहिए। तो एक पेपर नहीं, कई सारे पेपर में यहाँ पर रीजनिंग के कराने वाला हूँ। तो ये पेपर वन है और ये IBPS RRB PO का प्रीवियस ईयर का पेपर है रीजनिंग का। ऐसे ही मैथ्स के भी आएंगे और पेपर वन टू थ्री फोर ऐसे क्वेश्चंस आते रहेंगे। ठीक है, इससे हम लोग एक आइडिया लगाने की कोशिश करेंगे कि किस टाइप का पेपर आता है और हमें किस तरीके की उसमें तैयारी की ज़रूरत होगी। पेपर के ऊपर बढ़े उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि हमारी एक एप्लीकेशन है Bankers Point 2.0, जिसके ऊपर मेरे लाइव कोर्सेज चल रहे हैं। अभी rrb po clerk के लिए हम लोगों ने वरदान बैच लॉन्च किया है, वहाँ पे वरदान बैच 2024। तो यहाँ पर चार टाइप के कोर्सेज हैं, आप लोग चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। एक यहाँ पे मैं नोट करके बात बता देता हूँ कि इस एप्लीकेशन के अलावा हमारा कोई सोर्स नहीं है जहाँ से आप लोग हमारी लाइव क्लासेस वगैरह ज्वाइन कर सके। तो किसी और लिंक पे या किसी फर्जी लिंक पे मत फंस जाना। हमारी एक ऑफिशियल ऐप सिर्फ Bankers Point 2.0 है जो प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगी। कोर्स के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। चार टाइप के कोर्स चल रहे हैं। ठीक है, एक कोर्स है जिसमें ये प्राइस की जगह ये भी नहीं होगी, इसमें भी आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। वो मैं आगे बताऊंगा कि किस तरीके से आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिल सकता है। इस कोर्स में क्या होगा मैं एकदम क्लियर बता देता हूँ, बाद में मत बोलना कि मैथ्स और रीजनिंग की तो मेरी लाइव क्लासेस होंगी, बाकी सारे सब्जेक्ट आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में दे दिए जाएंगे, चाहे वो कंप्यूटर, हिंदी कुछ भी हो। ठीक है, तो मैथ रीजनिंग की मेरी लाइव क्लासेस भी होंगी और बाकी सारा एक साथ आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगा, बाकी सारे सब्जेक्ट सभी एग्जाम्स के लिए। और rrb po clerk का जो स्पेशल बैच चला रहा हूँ उसमें लाइव क्लासेस पूरा का पूरा कवर करा दिया जाएगा, एग्जाम से पहले तो लाइव क्लासेस मिल जाएंगी। मेरा जो फाउंडेशन बैच पहले चला हुआ है, जो कंप्लीट फाउंडेशन बैच है जिसमें मैंने सब कुछ पढ़ाया हुआ है 2024 आरआरबी को टारगेट करते हुए, वो भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में इसमें मिल जाएगा। तो अगर कोई बच्चा लाइव पढ़ना चाहता है पूरा का पूरा शुरू से मेरे से, तो वो भी उसके लिए भी यूजफुल है। और कोई बच्चा चाहता है कि सर मैं तो एक साथ मेरे को जल्दी जल्दी भी रिकॉर्डेड में देख के कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, तो उसके लिए भी ऑप्शन है इसके अंदर। तो सारी टाइप की चीज़ें एक ही कोर्स में आपको मिल रही हैं। अब कोई बच्चा बोलेगा कि सर मुझे तो दूसरे सब्जेक्ट से कोई मतलब नहीं, मुझे तो आपकी मैथ्स और रीजनिंग से मतलब है, तो उसके लिए एक अलग प्राइस हमने रख दिया, एक अलग कोर्स बना दिया है। सिर्फ किसी को मैथ्स ही पढ़ना है तो उसके लिए एक अलग कोर्स है, सिर्फ रीजनिंग पढ़ना है उसके लिए एक अलग कोर्स है। देखो इसमें शुरू के हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए हम लोगों ने ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट रखा था, फिर उसको अगले टू हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए कर दिया गया, ठीक है, दो सौ स्टूडेंट तक कर दिया गया। अब उसके बाद भी बहुत सारे लोगों के फ़ोन आते हैं, सर हमने वीडियो बाद में देखा, हमें पता ही नहीं लगा सर क्या करें। अब हम लोग भी ऐसे कि भाई स्टूडेंट्स को क्या ही बोलेंगे। तो अब इसके अंदर मैं है ना लास्ट डेट बता देता हूँ इस वाले डिस्काउंट कूपन कोड की। जो लास्ट डेट है वो है सेकेंड जुलाई।
ठीक है, 2 जुलाई तक अगर आप लोग ये वाला कोड लगाएंगे तो आपको जो प्राइस मैंने बताई थी पीछे उसमें 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा, फर्स्ट 100। ठीक है, इसके बाद में ये कूपन कोड हटा दिया जाएगा। चलो अब अपने क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं। 40 के 40 क्वेश्चन हम लोग करने वाले हैं। अगर ये जो क्वेश्चंस मैं यहाँ कराऊंगा उसके आपको नोट्स चाहिए सर हमें अपने से भी देखना है कैसे कैसे क्वेश्चन है, क्या क्या क्वेश्चन है, तो आप इस क्यूआर कोड को क्या कर सकते हो, स्कैन कर सकते हो, या फिर ये जो नाम है अंशुल सर इसको सर्च कर सकते हो, तो ये ग्रुप आ जाएगा आपके सामने। यहाँ पर ये जितनी भी क्लासेस होंगी इनके क्लास नोट्स और प्रैक्टिस मटेरियल अपलोड होंगे यहाँ पर। ठीक है, चलो पहले प्रश्न के ऊपर आ जाते हैं भाई। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, 8 person sit around a square table and 4 of them face inside while 4 of them face outside. 4 person sit at the corner and rest 4 sit at the edges of the table. ठीक है, तो एक स्क्वायर सिटिंग अरेंजमेंट अपने को दिया गया है। ठीक है, 4 लोग सेंटर फेस कर लें, 4 लोग आउटसाइड सेंटर फेस कर रहे हैं, ये नहीं पता कौन से सेंटर फेस कर रहे हैं कौन से आउटसाइड सेंटर फेस कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से देखो काम की इंफॉर्मेशन होती है, स्टार्ट होती है हमारी। तो मैं यहाँ तक का क्वेश्चन क्या है स्लाइड से हटा दूंगा अगली स्लाइड में, ताकि मेरे को भी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जगह दिखे और आपको भी अच्छे से क्वेश्चन दिखता रहे। ठीक है, वैसे जो पहले जानकारी दी गई थी कि भाई 8 लोग हैं स्क्वायर में बैठे हैं, 4 का मुंह सेंटर है, 4 का मुंह आउटसाइड सेंटर है, बस इतनी सी जानकारी थी वो हटा दी। जो काम काम की चीजें हैं वो यहाँ पर अपन ने रख ली हैं। ठीक है, तो एक स्क्वायर सिटिंग अरेंजमेंट अपने को दिया गया है। ठीक है, इसमें 8 लोग बैठे हैं, 4 लोग कोने पे बैठे हैं, 4 लोग ये जो लाइन से इनके सेंटर में बैठे हैं। ये लो जी, ठीक है, किसकी किधर फेसिंग है अभी नहीं पता है। अब देखो अप्रोच कैसे लगानी है, एग्जाम में इसी लेवल पे क्वेश्चंस आएंगे आपके। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। O N and faces each other, कई बच्चे हिंदी वाले भी पढ़ते हैं आरआरबी के लिए, तो हिंदी में करा देता हूँ एक आधा क्वेश्चन। ओ और एन एक दूसरे के सम्मुख बैठते हैं, सम्मुख का मतलब आमने सामने। अब सम्मुख बोल दिया, एक दूसरे को फेस करते हैं ये बोल दिया, इसका मतलब उनका मुंह सेंटर की साइड ही होगा तभी एक दूसरे को फेस करेंगे, ऐसे थोड़ी एक दूसरे को फेस कर सकते हैं। तो मैं मान लेता हूं कि मान लेते हैं कि भाई ये कोने वाले सेंटर को फेस कर रहे हैं ओ और एन। आप बोलोगे सर कोने वाले क्यों करेंगे, ये भी तो कर सकते हैं, तो इसके लिए एक केस और बना लेते हैं। मैं मान लेता हूँ इधर ओ है इसकी सेंटर फेसिंग है, इधर एन है इसकी सेंटर फेसिंग है।
ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। पी एन के दाएं से दूसरे स्थान पर बैठता है। एन के दाएं का मतलब सेंटर फेसिंग है तो एंटी क्लॉकवाइज, एक दो पी यहां बैठ गया। ठीक है, इसमें देखना एक दो पी यहां बैठ गया। आगे बढ़ते हैं। एल क्यू के ठीक बाएं बैठा है, जो मेज के कोने पर बैठा है, यानी कि क्यू मेज के कोने पर बैठा है। क्यू का मुख बाहर की ओर है, क्यू की फेसिंग भी दे दी अपने को, बाहर की ओर है। ठीक है, अब देखो क्यू कॉर्नर पे बैठेगा तो इसमें तो केस में एक ही कॉर्नर बचा है, ये ये बैठ गया क्यू, और इस क्यू की जो फेसिंग है वो आउटसाइड सेंटर है, क्यू मुख बाहर की ओर है। ठीक है, और क्यू के ठीक बाएं यानी ठीक लेफ्ट में, इसका लेफ्ट आउटसाइड फेसिंग का लेफ्ट एंटी क्लॉकवाइज ही होता है। कौन बैठा है? एल बैठा है, ये बोल दिया। अब इसमें देखो चारों कोने खाली हैं, मान लो मैं इस कोने पे बिठाऊंगा तो एंटी क्लॉकवाइज जाऊंगा तो पहले से वो बैठा है, तो मान लो यहाँ क्यू बिठाया तो एन कहाँ आएगा, एल कहाँ आएगा, यहाँ क्यू बिठाया तो एल कहाँ आएगा, पहले से एन बैठा है, यहाँ क्यू बिठाया तो एल कहाँ आएगा, तो कोई जगह नहीं है। इसका मतलब क्यू भाई साहब सिर्फ यहाँ बैठ सकता है और एल उसके लेफ्ट में यहाँ बैठ सकता है। ठीक है, आगे बढ़े। एम और क्यू निकटतम पड़ोसी हैं, भाई एम और क्यू निकटतम पड़ोसी हैं तो इसका तो क्यू के एक साइड पड़ोसी तो एल हो गया, तो दूसरी साइड एम यहीं आएगा। इसमें क्यू का पड़ोसी हो ही नहीं सकता एम, देखो दोनों साइड तो बैठे हुए हैं, तो ये वाला केस कैंसिल हो जाएगा अपने आप ही। और एक दूसरे के विपरीत दिशा में है, इनकी जो फेसिंग है ना एक दूसरे के विपरीत है, तो इसकी आउटसाइड फेसिंग है तो इसकी सेंटर फेसिंग होगी। आगे बढ़ते हैं। पी का मुख आर और एस के विपरीत दिशा में है, इसका मतलब आर और एस की एक दिशा होगी और पी की इसके अपोजिट होगी। अब यहां देखना एक बार, चार लोग इनसाइड थे, चार लोग आउटसाइड थे। अब देखो इनसाइड वाले यहां पर एक दो तीन तो आ चुके हैं, है ना। अगर ये दोनों भी इनसाइड हो गए तो पांच हो जाएंगे ये तो इनसाइड वाले, इसका मतलब ये दोनों आउटसाइड फेसिंग ही होंगे। तो इनकी फेसिंग होगी आउटसाइड फेसिंग, इसकी होगी इनसाइड फेसिंग। ऐसे ही लिख दिया कोड भाषा के अंदर ताकि क्वेश्चन ना पढ़ना पड़े बार बार। तो ये जो पी था ना, इसकी फेसिंग करा दी अपन ने इनसाइड। इनसाइड वाले चार कंप्लीट हो चुके हैं, एक दो तीन चार अपने, अब सारे आउटसाइड वाले होंगे। अब नेक्स्ट बोला एस पी के ठीक बाएं नहीं बैठा है। पी के ठीक बाएं का मतलब इसमें क्लॉकवाइज होता है ठीक बाएं, यानी कि एस यहां नहीं बैठा है तो एस को भाई साहब को एक ही जगह बची, यहां आना पड़ेगा, और आर आपका यहां आना पड़ेगा। इन दोनों की आउटसाइड फेसिंग होगी। एक बचा एल, इसकी भी आउटसाइड फेसिंग होगी कि नहीं होगी, क्योंकि चार लोगों की आउटसाइड फेसिंग है। तो देखो ओ एम एन पी, इनकी तो इनसाइड फेसिंग है, एस आर एल क्यू इनकी क्या है, आउटसाइड फेसिंग है। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन यहां पर सॉल्व हो जाता है। ठीक है, तो बड़ा ही प्यारा सा छोटा सा प्रश्न जिसमें कुछ कॉन्सेप्ट यहाँ पे एग्जामिनर ने आपके टेस्ट करने की कोशिश की कि भाई आपको क्या आता है क्या नहीं आता है। अगर किसी बच्चे को डायरेक्शन का सही नॉलेज है, किधर लेफ्ट जाना है किधर राइट जाना है, कैसे इन्फॉर्मेशन को काम में लेना, तो बड़ा आसानी से क्वेश्चन हो सकता था। अब इसको अगर आपको बेसिक से सीखना है ना तो आपको मेरे बेसिक वाले वीडियोस देखने पड़ेंगे। यहाँ पेपर सोल्व कर रहे हैं तो मैं जल्दी जल्दी सोल्व ही करवाऊंगा, ठीक है, प्रैक्टिस ही करवाऊंगा।
ये जो देखो इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं ये आप खुद करेंगे, ये आपको नोट्स के अंदर जो टेलीग्राम पे पीडीएफ अपलोड होगी ना उसमें अपलोड हो जाएंगे, तो ये आप लोग क्या करेंगे, खुद से ही करेंगे, ठीक है। आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में एक छोटा सा नोट लिखा है मैंने यहाँ पर, थोड़ा सा टाइपिंग में एरर था इसमें तो मैंने पेन से यहीं पर बोर्ड पे लिख दिया कि ये एक फैमिली है और इसमें तीन जनरेशन है, ठीक है। बाकी पूरा क्वेश्चन सेम टू सेम वैसा ही है। क्योंकि ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ठीक है। आरआरबी में जनरली देखा गया है कि ब्लड रिलेशन के जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो ट्रिकी क्वेश्चंस आते हैं। ये भी एक अच्छा और ट्रिकी क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। देखो ब्लड रिलेशन का बेसिक कंसेप्ट वगैरह सीखना है तो मेरे आपको पूरा जो कंप्लीट कॉन्सेप्ट वाला वीडियो वो देखना पड़ेगा। फिर भी मैं इस क्वेश्चन के माध्यम से काफ़ी सारी चीज़ें आपको बताना चाहूँगा। जैसे एक कंफ्यूजिंग रिश्ते होते हैं, जैसे aunt, uncle, brother in law, sister in law, ये जब बोलता है तो इस एक रिश्ते के ही बहुत सारे मतलब होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्लियर होना चाहिए कि इनको डायग्राम जब ब्लड ट्री बनाते हैं तब कैसे हैंडल करना है। अगर वो क्लियर नहीं है तो बड़ी मुश्किल हो जाती है फिर, ठीक है। तो वो आप लोगों को ध्यान देना है। दूसरा एक ये जो वर्ड होता है ना, only daughter, only son, only one daughter, one son, ये जब भी आता है ना तब आप लोगों को कैसे पता लगेगा कि एक इसका एक ही बेटा है। मान लो आपने बना दिया ए का बेटा बी बना दिया, ये अकेला ही होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, छोटी सी बात करते हैं, अगर मैंने सिंगल स्टार लगा दिया इसका मतलब इसका कोई भाई नहीं हो सकता, सेम जेंडर का नहीं हो सकता, ठीक है, बहन हो सकती है। अगर मैंने डबल स्टार लगा दिया इसका मतलब ये कि ना इसका भाई होगा ना बहन होगा, इकलौता ही रहेगा ये, ठीक है। तो ये छोटा सा इंडिकेशन मैंने इस टाइप की इंफॉर्मेशन के लिए बनाया है, बाकी आप क्वेश्चन जब करेंगे तो समझेंगे। फटाफट आ जाओ, क्वेश्चन क्या बोल रहा है। बोला R has two children of different genders. R के दो बच्चे हैं जिनके डिफरेंट जेंडर हैं, यानी कि एक मेल होगा और एक आपकी क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी, ठीक है भाई। उसके बाद बोला A is the brother in law of T who is unmarried. A क्या है, ब्रदर इन लॉ है टी का, ठीक है। अब देखो ब्रदर इन लॉ वाला एक कंफ्यूजिंग रिश्ता है। अब हम लोग इसको डायग्राम में यहाँ यहाँ कैसे भी नहीं बना सकते इसको, अभी क्या पता ब्रदर इन लॉ का मतलब क्या है, जीजा है, एक साला है कि क्या है। तो एक बार आपको सिर्फ इतना लिखना है कि A is the brother in law of T, तो ए ब्रदर इन लॉ बोला तो एक मेल होगा और टी इधर हो गया, तो ये ब्रदर इन लॉ वाला रिश्ता है, बी आई ए लिख दिया ब्रदर इन लॉ, ठीक है। हु इज अनमेरिड, ये जो टी है ना ये अनमेरिड है, इसकी शादी नहीं हुई है अभी, ठीक है, ये भी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। D is the cousin of M who is grand daughter of R. M R की ग्रैंड डॉटर है, ठीक है। अब आर की ग्रैंड डॉटर होने का मतलब देखो यहाँ पे एक सिंगल सिंगल स्टार लगा देना, क्योंकि आर के दो ही बच्चे हैं अलग अलग जेंडर के, इसकी कोई बहन नहीं हो सकती, इसका कोई भाई नहीं हो सकता, ये दोनों ही रहेंगे अकेले भाई बहन, ठीक है। चलो तो ये एक इंडिकेशन दे दिया मैंने। अब यहां पर इनके कोई और भाई बहन तो, तो एम जो है ना ठीक है, एम क्या है, ग्रैंड डॉटर है आर की, इसका मतलब एम इसकी या इसकी बेटी में से ही होगी कोई ना कोई, तो एम को मैं यहां लिख देता हूं ऐसे। अब आपको इधर की होगी तो ऐसे बना देंगे, इधर की होगी ऐसे बनाएंगे, आपको पता लगेगा कि तीसरी जनरेशन की है ये, तो इन दोनों में से किसी की बेटी होगी, तो यहां लिख दिया एक बार। D is the cousin of M. अब कजन को कैसे बनाते हैं, डी क्या है, कजन है एम का, ठीक है, अब पता नहीं, तो एम के जैसे कोई भी माता पिता होंगे, ठीक है ना, उनके किसी भाई बहन के बच्चों में से डी होगा कोई ना कोई, तो ऐसे बना दिए एम के माता पिता के, माता या पिता के किसी के भी भाई बहन के बच्चों में से डी आ गया, कजन वही होता है, ठीक है। B is aunt of L who is the only daughter of K, ठीक है ना, के की डॉटर है एल, तो के की डॉटर बना दी एक तो एल को मैंने, ओनली डॉटर है यानी कि और कोई डॉटर नहीं हो सकती, इसलिए स्टार लगा दिया कि इसकी कोई बहन नहीं होगी, ठीक है। बोला B is the aunt of L, वो तो ठीक है, who is the only daughter of L, तो वो बना दिया। अब बी एल की अंट है, यानी कि इसके जो भी एल के माता पिता होंगे ना, माता भी हो सकती है पिता भी हो सकती है, इसलिए यहाँ पे कर रहा हूँ ऐसे कि माता का भी हो सकता है पिता का भी हो सकता है। ये कपल है भाई, यहाँ पर कोई भी आएगा एक जना और, ऐसे फीमेल मत मान लेना इसको, उसकी क्या है, बहन है वो, कौन, बी, तभी एल की आंटी लगेगी बी, तो ऐसे बना दिया एक बार। Q is the mother of B, ठीक है, क्यू जो है ना वो बी की मदर है, थोड़ा सा ऊपर करके आ, आ नहीं पा रहा लेकिन लिख देता हूँ एक बार, समझ जाना। क्यू क्या है, बी की मदर है। अब यहां से देखो एक आइडिया लगा अपने को, एक जनरेशन, ये दोनों ये सेम जनरेशन के हैं भाई, ये थोड़ा सही लिखता हूँ देखो मैं इसको, आपको समझ में नहीं आएगा नहीं तो, ठीक है। बी जो है इसी जनरेशन के अंदर ऐसे यहाँ लिखता हूँ, पर ये माता पिता में से किसी की भी बहन हो सकती है, कहने का मतलब ये है। और क्यू जो है वो बी की माता है। अब आप एक बात ध्यान देना, एक दो तीन, तीसरी पीढ़ी आ गई फिर से, तीन पीढ़ी ही होंगी। ऊपर ही ऊपर देखो एक ये फीमेल आ रहा है, फिर उसकी बेटी आ रहा है, यहाँ देखो आर है उसकी भी एक बेटी है, इधर एक कपल और बन रहा है, उसमें इसका एक बेटा है बेटी और हो सकता है क्यू, क्यू का, क्योंकि बी भाई बहन होगी किसी न किसी की इसकी। तो क्या ये अंदाजा लग रहा है कि क्यू आर की वाइफ हो सकती है? ऐसे क्वेश्चन में एक बार संभावना लेके ही चलनी पड़ेगी आप लोगों को, नहीं होगी तो कैंसिल कर देंगे, ठीक है। संभावना लेके चलेंगे थोड़ा फास्ट हो जाता है। तो ये इसकी क्या हो सकती है, वाइफ हो सकती है यहाँ पर। उसके बाद में इसकी बेटी एक बी हो सकती है, देखो बड़ा सही चल रहा है एकदम से, ठीक है। अब ये के बेटा है, इसका है क्या है क्या नहीं, ये वाइफ है, इस कपल में ये के का कुछ नहीं पता है, तो अभी यहीं छोड़ देंगे इसको, ठीक है।
अभी ए टी का यहाँ पे भी कुछ नहीं पता है, तो आगे बढ़ते हैं। A is the spouse of K, ये लो जी, ए जो है ना के का स्पाउस है, यानी कि हस्बैंड या वाइफ कुछ भी हो सकता है, मतलब लाइफ पार्टनर है। और ए मेल है, यहाँ से इतना तो पता लग गया, ए मेल होते ही ये फीमेल आ गया। तो बताओ बी का कोई बहन हो सकती है क्या? नहीं, इसलिए के बी की बहन नहीं होगी, ए बी का भाई होगा, क्योंकि भाई हो सकता है, और ए की जो वाइफ है वो के हो जाएगी। ये लो जी। अब यहां बोला था ए का ब्रदर इन लॉ है टी, तो एक बात बताओ ए के दो ही ब्रदर इन लॉ हो सकते हैं, या तो ए का साड़ा हो जाए या जीजा हो जाए, ठीक है। अगर ए का जीजा होगा तो वो तो मेरिड होगा ना, जीजा क्या होगा, मेरिड होगा, तो मेरिड तो होगा नहीं, ये अनमेरिड है, इसलिए ये इसका साला बन जाएगा, यानी इसकी वाइफ का भाई या बहन, ठीक है ना। अभी ये मतलब टी का जेंडर नहीं पता है, आगे पता लगेगा। मतलब अगर यहाँ पे साला भी होता ना, ठीक है, साला साली का पता नहीं, मैंने बस एक एग्जाम्पल दिया है, ठीक है ना। साली होगी तो इधर ही होगी, अगर मान लो साला हो भी जाता है इधर तो इधर कभी भी नहीं आ पाता। मान लो ये मेल होता तो मेल में दो चीजें सोचते हैं ना, साला और जीजा, तो जीजा कभी नहीं हो पाता क्योंकि टी अनमेरिड है, ठीक है। अनमेरिड का कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि अनमेरिड क्यों बोला है उसने। फिर क्वेश्चन है बोला T is aunt of L, ये लो जी, टी को आंट बोल दिया एल का, ठीक है। तो टी तो वैसे ही आंट होनी है एल की, क्योंकि इस कपल का बच्चा है एल, तो, तो ये एल यहीं लिखना है। अब एल के ऊपर देखो स्टार मार के, इसका मतलब एल अकेली बेटी होगी इनकी, और कोई नहीं होगा, तो एम बेटी इसकी नहीं हो सकती, एम बेटी इसी की होगी। ये लो जी, ये भी क्लियर हो गया, ठीक है। और यहाँ से तो बड़ा शानदार हो गया, क्यों देखो माता जी है उसकी, तो एकदम से क्लियर होगी सारी चीजें। T is the aunt of L, वो भी हो गया। And have only one sibling, T का केवल एक सिबलिंग है, देखो टी का केवल एक ही सिबलिंग है के, और कोई है ही नहीं वैसे भी, तो अपना सही जा रहा है एकदम। C is the son in law of R, C जो है वो आर का सन इन लॉ है, तो आर की बेटी एक ही है, उसका हस्बैंड हो जाएगा उसका सन इन लॉ। ये लो जी, ठीक है। अब इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। देखो who is the grandson of Q, Q का ग्रैंडसन कौन है? क्यू ये रहा, क्यू का पोता होना चाहिए। अच्छा एक चीज यहां पर लिखी नहीं अपन ने कि ए एम का जो कजन है ना वो डी था, ठीक है, तो कजन यहां पर इधर ही आएगा और तो कहां आएगा इस जनरेशन में, डी, ठीक है। अब ये मेल होगा, क्यों? क्योंकि भाई बहन और हो ही नहीं सकती, इसकी स्टार लगा हुआ है, तो इसका भाई ही हो सकता है, ठीक है। ये अकेली बेटी है तो बेटा हो सकता है इनका और बेटी नहीं हो सकती, इसलिए ये डी मेल हो जाएगा। तो इसका जो पोता है क्यू का अकेला कौन है? डी ही है। How many females are there in the family? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। कितनी फीमेल है भाई? छह फीमेल है, तो more than five. Who is the brother in law of A? A का ब्रदर इन लॉ कौन है भाई?
ए का ब्रदर इन लॉ कौन होगा? ए की बहन ये रही और इसका हस्बैंड, यानी कि सी इसका क्या हो जाएगा? ब्रदर इन लॉ हो जाएगा। ए का ब्रदर इन लॉ कौन हो जाएगा? सी हो जाएगा। Who is the mother in law of K? K की मदर इन लॉ कौन होगी? के के हस्बैंड की माँ होती है ना मदर इन लॉ, तो के का हस्बैंड ए, ए की माँ क्यू, तो मदर इन लॉ कौन होगी? क्यू होगी। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। देखो ये जो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं ना, ये छोटे मोटे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं एग्जाम में, तीन चार पाँच नंबर तक पहुंच जाती है इनकी संख्या, तो इनको बड़े ध्यान से देखना, छोटी छोटी बातों का ध्यान रखोगे तो बड़े फास्ट हो जाते हैं ये क्वेश्चन। देखो कैसे होते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन आता है ना, तो इसमें अपने को गिनती बोलनी होती है। गिनती कैसे बोलेंगे इसमें? भाई यहाँ पे आर का अठारह नंबर है तो अठारह के बाद उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, आपसे सीधा बोला जाता है इंग्लिश के अंदर लिखा लिखा तो सीधा बोल लेना, नहीं बोला जाता है तो सीखने के लिए मैं बताता हूँ कैसे करते हैं। इनके नंबरिंग देखो रटे हुए होने चाहिए आपको। जैसे आर का अठारह नंबर, अट्ठारह पाँच छः, फिर अट्ठारह, फिर नौ, फिर सात, फिर पाँच, फिर अठारह, फिर एक, फिर बीस, फिर पंद्रह और फिर अठारह। ये लो, ऐसे रटे हुए होने चाहिए नंबर आपको हर एक लेटर का। उसके बाद बस आपको गिनती बोलनी है। जैसे ये अठारह के आगे गिनती बोलनी है अपने को, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस, अब तो क्या ही आएगा आगे, कोई मैच करेगा? गिनती मैच होनी चाहिए, मैच होते ही एक पेयर बन जाएगा बस, और दिमाग ही नहीं लगाना है। पाँच से गिनो गिनती, पाँच और एक छः बन गया पेयर एक, पीछे की साइड तो बनेगा नहीं, आगे पीछे दोनों साइड गिनना है, पीछे की साइड तो अठारह है तो गिनने की जरूरत नहीं है। फिर आगे गिना छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, नहीं बना इसमें तो बात। छः से पीछे गिनो सात आठ नहीं बनेगा, छः के बाद में आगे गिनती गिनोगे तो कोई बनेगा क्या? नहीं बनेगा, गिनने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि पांच वाले में गिना तो था छः सात, इसी इसके में नहीं बनेगा तो इसके में कहाँ से बनेगा? तो कॉमन सेंस की बात है, तो गिनने की जरूरत ही नहीं है इसमें भी। अट्ठारह के पीछे गिनोगे तो वैसे ही नहीं दिख रहा है आप लोग, गिनने की जरूरत ही नहीं है। आगे गिनो उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, नहीं बन रहा कुछ भी। नौ के पीछे गिनना भी, दस ग्यारह बारह तेरह नहीं बन रहा, दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह ये बन गया एक, सोलह आगे नहीं बनेगा। सात के पीछे देखना भाई, आठ नौ दस कुछ नहीं बना, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह कुछ भी नहीं बन रहा सात से। पाँच का देखना भाई, छः सात आठ नौ दस कुछ नहीं बन रहा, पाँच से गिन रहे थे ना, पाँच छः सात आठ नौ दस कुछ भी नहीं, सात कुछ भी नहीं बन रहा, ठीक है। पाँच से भी इस अट्ठारह से देखना भाई, अठारह उन्नीस बीस एक ये बन गया, ठीक है, उन्नीस बीस इक्कीस बाईस पीछे नहीं बनेगा, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस कुछ नहीं बनेगा। एक का देखना भाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ कुछ नहीं बनेगा। बीस का देखना भाई, इक्कीस बाईस कुछ नहीं बनेगा, पीछे भी बीस से कुछ नहीं बनना है। पंद्रह का देखना भाई, इधर तो कुछ बना नहीं, इधर देखना पंद्रह सोलह सत्रह अठारह ये बन गया, देखो आगे उन्नीस बीस, आगे तो कुछ बनना नहीं है, ठीक है, उधर वैसे नहीं बनना। अठारह की इधर तो कुछ है नहीं, पीछे गिनेंगे, उन्नीस बीस ये बन गया देखो एक, फिर इक्कीस बाईस तेईस कुछ नहीं बनना है। कितने बन गए ये? चार और एक पाँच बन गए, तो मोर देन फोर आंसर आ जाएगा। तो ऐसे पेयर निकालने होते हैं। अब हैबिट ऐसी बनाओ कि इंग्लिश में गिनती गिन लो, ऐसे कर्सर हिला हिला के एग्जाम के अंदर, वो हैबिट बन जाएगी तो विद इन कुछ सेकंड्स में क्वेश्चन निकल जाएगा। बेसिक इसका ये है कि ऐसे गिनती बोल बोल के अपने को निकालनी होती है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन है सेटिंग अरेंजमेंट का, आ जाओ फटाफट करते हैं। ये वो क्वेश्चन है जिसमें लीनियर सेटिंग अरेंजमेंट आप बोलते हैं सर अनसर्टेन वाला आ गया जिसमें पता ही नहीं था कितने लोग थे, ये वो वाला क्वेश्चन है अनसर्टेन वाला क्वेश्चन है। बोला a certain number of person, इस ये स्टार्ट इससे होता है कि सर्टेन नंबर ऑफ बैठे, लेकिन अपने को नहीं पता होता कि कितने लोग बैठे हुए हैं, ठीक है ना, अनसर्टेन इसलिए बोलते हैं इसको। A certain number of person sit in a linear row facing north, ठीक है, सबकी फेसिंग नॉर्थ है, यानी आपका राइट राइट आपका लेफ्ट लेफ्ट, सिंपल सा लेफ्ट राइट पता होना चाहिए लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट में। अब क्वेश्चन ने बोला R sit fourth from one of the extreme end, R एक एक्सट्रीम एंड से फोर्थ नंबर बैठेगा। मान लो आर यहाँ बैठा था, ए, मतलब एक्सट्रीम एंड ये है एक, तो आर यहाँ से फोर्थ नंबर बैठेगा, एक दो तीन चार, आर यहाँ बैठ गया। मान लो एक्सट्रीम एंड ये वाला है, तो एक दो तीन चार नंबर पे यहाँ पे अपना आर बैठा हुआ है, ठीक है। आगे आ जाओ, S sit third to the left of R, S जो है ना आर के थर्ड लेफ्ट में बैठेगा, तो इधर आर का थर्ड लेफ्ट करेंगे तो एक दो तीन, एस यहाँ आ गया, ठीक है। यहाँ आर का थर्ड लेफ्ट करेंगे एक दो तीन, एस यहाँ आ गया, ठीक है। S sit third to the left of R, R का लेफ्ट इधर होगा तो एक दो तीन नंबर पे बैठ गया। चलो, one person sit between D and S, D और एस के बीच में एक व्यक्ति बैठेगा, इधर तो बैठ नहीं सकता तो यहाँ बैठेगा। इसमें इसमें देखो डी और एस के बीच में एक व्यक्ति किधर बैठेगा, एक व्यक्ति छोड़ के यहाँ भी बैठ सकता है डी, और एक व्यक्ति छोड़ के इधर भी बैठ सकता है डी, क्योंकि पता नहीं है। तो इस डॉट वाली जगह डी कहीं भी आ सकता है, यहाँ भी और यहाँ भी। तो अभी इंडिकेशन कर लिया, दो केस नहीं बनाएंगे इसके, बहुत ज्यादा केस हो जाएंगे नहीं तो बाद में अपने आप कैंसिल हो जाएगा। D sit third to the left of T, D जो है ना टी के थर्ड लेफ्ट में बैठेगा, टी के थर्ड लेफ्ट का मतलब टी का इधर, टी के थर्ड लेफ्ट बैठ गया, एक दो तीन। इसमें देखो टी का पता ही नहीं है, डी का ही नहीं पता तो टी का कैसे पता चलेगा। तो डी के यहां बना के देख लेते हैं कि D sit third to the left of T, ठीक है, टी के थर्ड लेफ्ट में डी बैठेगा तो डी यहाँ बैठेगा तो भी टी आ सकता है, डी यहाँ बैठेगा तो भी टी आ सकता है, तो कैंसिल ही नहीं हो रहा, तो एक बार छोड़ देते हैं, फिर से केस में जा रहा है। Two person sit between T and U, who sit just left of B, T और यू के बीच में दो व्यक्ति बैठेंगे। देखो इधर तो दो छोड़ के पहले से डी बैठा है, इसका मतलब एक दो छोड़ के इधर बैठेगा। इसमें देखो इधर से दो छोड़ के तो डी पहले से बैठा है, तो एक दो छोड़ के यू यहाँ बैठेगा। अब एक बात बताओ मेरे को, अगर मैं डी को यहाँ बैठा दूंगा तो ये तो मामला इधर से बाहर ही निकल जाएगा ये वाला, तो क्यों इधर टी बैठेगा फिर दो छोड़ के यू बैठेगा, एक दो छोड़ के टी फिर एक दो छोड़ के यू, ये तो बाहर चला जाएगा एक्सट्रीम एंड से। इसका मतलब डी यहाँ नहीं होगा, डी यहीं होगा इस वाले केस में।
तो एक दो छोड़ के यहाँ टी आ जाएगा, फिर एक दो छोड़ के यहाँ पर यू आ जाएगा। फिर बोला who sit just left of B, U के लिए बोल रहा है कि ये जस्ट लेफ्ट बैठेगा बी पे। एक बात और बता देता हूँ मैं, अभी आप लोगों को पेपर करा रहा हूँ, वैसे बेसिक्स में बताता हूँ, लेकिन फिर भी छोटी छोटी बातें बताता चलता हूँ बेसिक के साथ में भी। ये जो हु होता है ना, हु हुज हुम, ये हमेशा लास्ट ये जो पर्सन लिखा होता है इसके लिए आते हैं, या सेकंड पर्सन के लिए आते हैं, इसे बोल दो। बट और एंड ये ज्यादातर आते हैं, ये आपके फर्स्ट पर्सन के लिए आते हैं। तो ये छोटी सी बात ध्यान में रखना, कंफ्यूज नहीं होना है लैंग्वेज के अंदर, ठीक है। ये जो यू है बी के जस्ट लेफ्ट में बैठेगा, तो बी यहाँ आएगा तभी यू लेफ्ट में हो जाएगा, बी यहाँ आएगा तो इधर से यू लेफ्ट में हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, more than one person sit between R and B, R और बी के बीच में एक व्यक्ति से ज्यादा बैठेगा, यहाँ तो आर और बी के बीच में एक ही व्यक्ति बैठा हुआ है तो केस कैंसिल हो गया। यहाँ आर और बी के बीच में एक से ज्यादा व्यक्ति बैठे हुए तो केस आगे बढ़ेगा। X sit second to the left of L, ठीक है, and is an immediate neighbour of B. अब देखो ये एंड है ना, ये फर्स्ट पर्सन के लिए बोल रहा है, यानी कि जो इमीडिएट नाइबर है ना बी का वो एक्स है, तो बी का इमीडिएट नाइबर कौन होगा, एक्स। तो एक नाइबर तो यू है पहले से ही, तो एक ही नाइबर की जगह बचती है, तो वो एक्स यहाँ आ जाएगा। और एक्स जो है वो एल के सेकंड लेफ्ट में बैठेगा, तो एल के सेकंड लेफ्ट में बैठा है तो एक दो हो गया एल के सेकंड लेफ्ट में, अभी तक भी एक एंड नहीं आया। फिर क्वेश्चन बोला maximum two person live between X and one of the end, X और एक एंड के बीच में ज्यादा से ज्यादा कितने व्यक्ति बैठेंगे, मैक्सिमम टू पर्सन, एक एंड, तो भाई इधर तो वाले एंड में तो बहुत ज्यादा लोग बैठेंगे, तो इस वाले एंड की बोल रहा होगा, ठीक है। Maximum two person live between X and one of the end, तो मैक्सिमम टू का मतलब दो हो सकते हैं, जीरो हो सकता है, एल हो सकता है। अब देखो जल्दी से जल्दी अगर एंड करूंगा इधर वाला तो यहाँ कर सकता हूँ, तो इसमें दो लोग तो होंगे ही होंगे, तीन नहीं हो सकते, लेकिन तीन होते तो तीन नहीं हो सकते, चार नहीं हो सकते, तो इसके आगे एंड नहीं जा सकता। जीरो एक वैसे नहीं हो सकता क्योंकि एल बैठा है भाई उस हिसाब से, तो ये इसका इधर वाला एंड हो जाएगा। तो ये आपका सेटिंग अरेंजमेंट बन गया। अब इसके हिसाब से कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, वो आप लोग अपने तरीके से करेंगे, ठीक है। नोट्स आप लोगों को टेलीग्राम पे मिलेंगे इसके, तो वहाँ से डाउनलोड करके ये क्वेश्चंस कर लेना। सरल सरल होते हैं, एक बार वो होने के बाद तो इनका कोई मैटर नहीं है। चलो आ जाओ, अब आ जाते हैं कुछ सिलोलिज्म के क्वेश्चन, इनको देखते हैं। अच्छे क्वेश्चंस आए हुए हैं, अच्छी प्रैक्टिस होगी यहाँ पर। बोला ऑल लीची आर मैंगो। अब देखो अगर किसी बच्चे को सिलोलिज्म नहीं आता तो मेरा वीडियो सर्च करना एक वरदान 2.0 बैच का 3 घंटे का वीडियो पढ़ लेना, सारा क्लियर हो जाएगा। 5 में से 5 नंबर आएंगे आप लोगों के सिलोलिज्म के अंदर, आरआरबी के अंदर, ठीक है। लेकिन जाके पढ़ना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट सीख लिया एक बार, बात खत्म। पजल सेटिंग नहीं समझ में आ रहा है तो सुपर कॉन्सेप्ट सीरीज चला रहा हूँ मैं एक, उसके वीडियोस देखो, 3 लेक्चर आ चुके हैं, आगे और लेक्चर आएंगे, उसमें बहुत शानदार तरीके से प्री मेंस का क्लियर हो जाएगा पजल और सेटिंग अरेंजमेंट। बोला ऑल लीची आर मैंगो, ठीक है, ऑल लीची आर मैंगो, ठीक है, बना दिया, लीची को अंदर बना दिया मैंगो के। Only few mango are orange, only few mango are orange, तो कुछ मैंगो ऐसे भी होंगे जो ऑरेंज नहीं होंगे। ओनली अ फ्यू बनता है सम और सम नोट का कॉम्बिनेशन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Only a few orange are papaya, only a few orange are papaya मतलब कुछ ऑरेंज पपाया होंगे और कुछ ऑरेंज पपाया नहीं भी होंगे, ठीक है। तो थोड़ी जगह कम है इसलिए डायग्राम ऐसे ही छोटा छोटा बन रहा है। फिर क्वेश्चन को देखते हैं। देखो, all papaya being mango is a possibility, सारे के सारे पपाया मैंगो हो जाए, यानी इस पपाया के पूरे सर्किल को उठा के मैंगो के अंदर ले आऊं मैं, तो कोई रोक पाएगा मुझे? कोई नहीं रोक पाएगा, क्रॉस रोस कोई नहीं रोक पाएंगे। देखो ये कॉन्सेप्ट होता है इस तरीके से समझने का इसको, कि पूरा सर्किल उठाएंगे यहाँ लाएगा, क्रॉस रोकता है, सब सीखना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है, शुरू से, तब जाके पार पड़ेगी, सीधा पेपर में पढ़ने से कुछ नहीं होगा। तो सारा का सारा पपाया उठा के अगर मैंगो के अंदर रख सकते हैं, कोई क्रॉस रोकेगा? कोई नहीं रोकेगा। ये भी नहीं रोक सकता, ये भी नहीं रोक सकता, ये सिर्फ इस जगह में जाने से रोक सकते हैं, ठीक है। तो बाकी दूसरी किसी भी जगह पे ले जाऊंगा, तो ये बिल्कुल सही है। सम ऑरेंज इज लीची, कुछ ऑरेंज लीची है, तो क्या ऑरेंज और लीची में कुछ कॉमन है क्या? ये ऑरेंज का सर्किल है, लीची का कुछ भी कॉमन है, तो ये गलत हो जाएगा। Only conclusion first follows. Next आ जाओ, यहाँ देखो जगह अच्छे से मिल जाएगी। Only a few cat are rat, देखो ओनली अ फ्यू जब भी होता है तो उसमें सम और सम नोट का रिलेशन होता है। जैसे ये केट है का सर्किल, ये रेट का सर्किल, तो ये सम का रिलेशन हो गया, कुछ कॉमन है। कुछ सम नोट भी होगा कि कुछ ऐसा होगा जो रेट नहीं होगा, कुछ केट ऐसे होंगे। तो इस ओनली अ फ्यू बनाने का ये तरीका है। No rat are horses, no rat are horses, तो ये क्रॉस रिलेशन होगा दोनों के बीच में। ऑल हॉर्सेज आर डॉग, थोड़ा पास में लिखना चाहिए अपने को। ऑल हॉर्सेज आर डॉग, सारे के सारे हॉर्सेज क्या हैं? डॉग है। अब देखो मैंने ये सर्किल बाहर से काटते हुए क्यों लिखा है, ताकि आपको इस बात का पता रहे कि ये जो क्रॉस रिलेशन है अंदर वाले सर्किल के साथ है, ठीक है। ये लाइन आपको अंदर जाती हुई दिखे ऐसे, तो आपको पता चले कि ये क्रॉस रिलेशन जो है ना, ये आपको आर का सर्किल और एच के सर्किल के साथ है, डी के साथ नहीं है। ये वाले हिस्से के साथ कोई क्रॉस रिलेशन नहीं है। अगर मैं इसको ऐसे बना देता, इधर बना देता, अंदर बना देता, तो ये कंफ्यूजन पैदा हो जाता, इसलिए मैंने इसको बाहर से इसे कट करते हुए बनाया है, ठीक है। तो छोटी छोटी बातें बेसिक में पूरा समझाया हुआ है, यहाँ भी मैं थोड़ा थोड़ा कोशिश करता हूँ, साथ साथ में बताता रहूँ। फिर क्वेश्चन ने बोला सम केट इज डॉग, क्या केट और डॉग में कुछ कॉमन है? नहीं है भाई साहब।
तो गलत हो गया। नो डॉग इज कैट, क्या डॉग के पूरे सर्किल और कैट के पूरे सर्किल में क्रॉस रिलेशन है? अब आपको कई लोगों को लगेगा सर सर्किल अलग अलग दिख रहे हैं, अगर कोई पहली बार बच्चा पढ़ रहा हो ऐसे पेपर देखने आ गया उसको लगेगा कैट और डॉग का सर्किल अलग है, मतलब गलत है, ये तो नो डॉग इज कैट होना चाहिए। नहीं, क्रॉस रिलेशन बहुत जरूरी है पूरे पूरे सर्किल में। अब आप बोलोगे सर इस हिस्से का तो है क्रॉस रिलेशन, पूरे सर्किल का होना चाहिए, इस हिस्से का कोई क्रॉस रिलेशन नहीं है। तो डॉग और कैट के पूरे पूरे सर्किल का कोई क्रॉस रिलेशन नहीं है, इसलिए ये भी गलत है। अब यहाँ पे दिमाग हमारा चलता है कि sir cat dog cat dog element same हो गए, जहाँ एलिमेंट सेम हो जाता है वहाँ पर आइदर और का केस बन जाता है, तो एलिमेंट सेम की कंडीशन फॉलो हो गई। दूसरा क्या होना चाहिए, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर होना चाहिए, तो सम प्लस नो एक कॉम्प्लीमेंट्री पेयर है, तो ये भी हो गया अपना। तीसरी जो कंडीशन जो होती है ना वो आपका ये होता है कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम होना चाहिए, लेकिन इसमें वो फॉलो नहीं होता। तो तीसरी कंडीशन इसमें इधर और की लगती नहीं। तीसरी कंडीशन कब लगती है, जब एक जगह ऑल हो दूसरी जगह सम नोट हो, तो दो कंडीशन में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आइदर और हो जाएगा। All dream are night, all dream are night, सारे ड्रीम क्या है भाई, नाइट है, रात में आते हैं। No night is star, no night is star, ठीक है, स्टार को पूरा लिख देना क्योंकि आगे स्वीट भी आ रहा है। फिर क्वेश्चन है बोला नो ड्रीम इज स्वीट, तो नो ड्रीम इज स्वीट, ठीक है, ये क्रॉस रिलेशन इस सर्किल इस सर्किल में लाइन टू लाइन होता है, इसके साथ मत कंफ्यूज होना जाना है इनके साथ में। आ जाओ, सम स्टार इज ड्रीम, क्या स्टार और ड्रीम में कुछ कॉमन है? कुछ भी कॉमन नहीं है, तो खत्म है कहानी। Some sweet is night is a possibility, कि थोड़े से जो स्वीट है ना वो नाइट हो जाए, क्या ये पॉसिबिलिटी है? बिल्कुल कोई क्रॉस नहीं रोकेगा। कई लोग सर नाइट यहाँ तो नहीं जाने देगा, ये थोड़े से हिस्से ना इनका इनका तो क्रॉस रिलेशन है, तो इसमें से कोई भी यहाँ नहीं जा सकता, ये क्रॉस रोक लेगा, उसको जाने नहीं देगा, पर यहाँ तो जा ही सकता है, यहाँ जाने से कौन रोकेगा? कोई नहीं रोक पाएगा, इसलिए ये सही है। ठीक है, तो only conclusion second follows. Only a few table are chair, ये लीजिए भाई, only a few table are chair, तो कुछ टेबल चेयर होंगी, कुछ टेबल चेयर नहीं होंगी। ठीक है, ऑल चेयर आर बुक, सारी की सारी चेयर क्या है? All chair are book. Only a few book are pen, only a few book are pen, तो कुछ पेन बुक होंगी, कुछ नहीं भी होंगी। ये लो जी।
All table being chair is a possibility, सारी की सारी टेबल क्या चेयर हो सकती है? तो पूरे टेबल के सर्किल को उठा के चेयर के अंदर लेके जाना है, ले जा सकते हो? नहीं, ये वाला हिस्सा कभी भी नहीं जाएगा। ऑल की पॉसिबिलिटी, इसका मतलब पूरा सर्किल लेके जाना पड़ेगा, और इसका पूरे सर्किल के साथ में यहाँ पे क्रॉस रिलेशन है इस हिस्से का सी के साथ में, तो ये पूरा सर्किल इसमें नहीं जा सकता, इसलिए क्या है ये पॉसिबिलिटी गलत है। यहाँ पर सारी की सारी टेबल चेयर में जा ही नहीं सकती। All book being pen is a possibility, क्या सारी की सारी बुक उठा के पेन में ले जा सकता हूं? नहीं ले जा सकता, क्योंकि ये वाला बुक का हिस्सा पेन में जाएगा ही नहीं, इसलिए ये भी क्या है गलत है। Both conclusion first and second, sorry neither conclusion first nor second follows, दोनों ही गलत होंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर ओनली ए फ्यू का कॉन्सेप्ट कहाँ काम आता है ये समझाने के लिए क्वेश्चन था। नेक्स्ट आ जाओ भाई, नो ब्लू आर ब्लैक। ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है हमें, कोई भी ब्लू ब्लैक नहीं है। देखो ये बात भी बोलनी पड़ रही है, सिलोलिज्म कुछ भी करवा सकता है। नो ब्लैक इज ब्राउन, ठीक है भाई, कोई भी ब्लैक ब्राउन नहीं है। अब वैसे ही कोई भी ब्लैक ब्राउन नहीं होता, अगर यहाँ बोल देता ऑल ब्लैक आर ब्राउन तो मानना पड़ता भाई सिलोलिज्म कुछ भी करा सकता है, सम कैट आर डॉग कुछ भी करा सकता है, सम डंकी आर लोयंस, गधों को भी शेर बना सकता है सिलोलिज्म, तो जैसे बोलता है वैसे करना ही पड़ता है। ऑल ब्राउन आर वॉयलेट, सारे के सारे ब्राउन क्या है वॉयलेट है। ये लो जी। अब क्वेश्चन यहां पर बोल रहा है all blue being violet is a possibility. ठीक है, सारे के सारे ब्लू वॉयलेट में चले जाएं, क्या ये पॉसिबिलिटी है? बिल्कुल है भाई। मुझे बताओ सारे ब्लू को यहां जाने से कौन रोकेगा, कौन सा क्रॉस रोकेगा? इस ब्लू को यहां जाने के लिए ये क्रॉस रोक सकता है, बाकी इसको कहीं भी जाने से कोई नहीं रोक सकता। ये वाला क्रॉस भी किस कहीं जाने से नहीं रोक सकता, इसका इसका कोई रिलेशन ही नहीं है इस क्रॉस का इसके साथ, ये क्रॉस है इसके साथ तो, तो मतलब ये ब्लू को ब्लैक के अंदर नहीं जाने देगा यहाँ यहाँ, बाकी ब्लू वॉयलेट में जाएगा तो कौन रोकेगा इसको, कोई नहीं रोक पाएगा। ये वाला क्रॉस सिर्फ इसको यहां आने तक रोक सकता है और कुछ नहीं वो रोक तक रोक सकता। ये वाला क्रॉस इसको यहां जाने तक रोक सकता है और कुछ नहीं कर सकता है। तो ये यहां से यहां जाएगा, कोई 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 नहीं रोकेगा, इसलिए पॉसिबिलिटी क्या है, सही है। Some blue is not brown, some not, some not का रिलेशन कब सही होता है? सम के साथ जो आता है ना उसके थोड़े से हिस्से का इसके पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन होना चाहिए। तो देखो भाई, ब्लू के थोड़े से हिस्से का ब्राउन के पूरे सर्किल के साथ क्रॉस रिलेशन है क्या? नहीं है। ब्राउन ब्लू का ब्राउन के साथ कोई क्रॉस रिलेशन ही नहीं है, तो कहां से सम नोट हो जाएगा? तो ये क्या है, गलत है। तो ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलोज। ये देखो ये क्या बोल रहा है, If in the given number, ये नंबर दिया हुआ है, one is added to the odd digit, one is subtracted from the even digit, then what will be the sum of the digits which are third from the right and fifth from the left and in the number thus found after rearrangement. देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन हम लोग कोई पढ़ते हैं ना, तो ओड में एक जोड़ना, इवन में एक माइनस करना, ऐसा कंफ्यूज हो सकते हैं। तो थोड़ा सा मतलब कंफ्यूजन दूर करने के लिए हल्का सा लिख दिया करो। जैसे इसने बोला one is added to the odd digit, तो odd plus one even minus one, यही तो करा रहा है, तो लिख दिया पेपर पे, तो अपने को कंफ्यूजन नहीं रहेगा। अब सारे बच्चे इस नंबर को बदलने लग जाएंगे क्योंकि ओड में एक जोड़ दो, इवन में एक माइनस कर दो, नया नंबर निकाल लो। अरे नहीं जरूरत है, जो पूछा है उसी के बारे में बात करेंगे बस। इस क्वेश्चन ने क्या बोला, what will be the sum from the digit which are third from the right, right से थर्ड यानी सात, सात है यानी कि ओड नंबर है, सात में एक जुड़ जाएगा, ये आठ बनेगा। And fifth from the left hand, fifth from the left hand, तीन दो पांच यानी तीन, तीन में तीन फिर से ओड नंबर है, इसमें फिर ए, एक जुड़ेगा यानी चार, तो आठ और चार बारह, ये पूछा है क्वेश्चन ने, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, अभी ये देखो इनइक्वालिटी है, एक मिनट में पांच क्वेश्चन कर सकते हो, इसके पांच नंबर ऐसे आएंगे चुटकियों के अंदर, कोई नहीं रोक सकता, लेकिन कॉन्सेप्ट आना चाहिए उसके लिए, और कॉन्सेप्ट सीखना पड़ेगा क्लासेस में जाके, ठीक है। हाँ भाई समझ गए नहीं समझ गए, कॉन्सेप्ट आप लोगों को सीखना पड़ेगा तब जाए काम बनेगा। अब यहाँ पे मैं बता दूंगा ये गेट ऐसे खुल गया, ये गेट ऐसे लगे, आप पेपर में प्रैक्टिस कर लो, अगर किसी को आता है बहुत अच्छी बात है, लेकिन नए बच्चों के लिए बोल रहा हूँ मैं जो पहली बार देख रहे हैं, पेपर के चक्कर में देखने आ गए, कॉन्सेप्ट सीखो जाके, कॉन्सेप्ट सबसे पहले सीखना पड़ेगा तभी जाके एग्जाम में काम बनेगा। आ जाओ भाई नेक्स्ट, इस क्वेश्चन में क्या करते हैं, हमारा एक इनइक्वलिटी का open gate close gate method है, उसी से करेंगे पूरा क्वेश्चन और ऐसे चुटकियों में होगा देखना। हमें सिर्फ कंक्लूजन में सीधा देखना है, बी से वी तक जाना है और कम से कम एक गेट पे बराबर साथ छोड़ना चाहिए क्योंकि नहीं है। अब बी ये रहा, वी ये रहा, बी से वी में जा ही नहीं पाऊंगा, पहला ही गेट क्लोज हो गया तो एक सेकंड में पता लग गया गलत है ये। एफ से ए तक जाना है और हर एक गेट पर बराबर होना चाहिए। ये रहा एफ और ये रहा ए, एफ से ए तक चलना है मुझे, तो एफ से वी तक आ गया बराबर है, हर गेट पे बराबर भी होना चाहिए, बराबर है तो एफ से ए आ ही नहीं पाऊंगा, गेट क्लोज हो गया, गलत, नाइदर नोर आंसर हो जाएगा, ठीक है जी। अब कई बच्चों को लगेगा कि सर ये बिल्कुल करेक्ट कर दिया आपने तो मजा ही आ गया इसके अंदर, पर एग्जामिनर क्या करता है, पांच में से एक आधे क्वेश्चन के साथ खेल खेल लेता है कई बार, ठीक है, और वैसे खेल खेलने हुए क्वेश्चन मैं जानबूझ के एग्जाम में लाता हूँ क्योंकि सिंपल वाले तो सभी कर लेते हैं। मैंने हमेशा बोला है आइदर और केस में आइदर और केस में कई बार एलिमेंट सेम होते हैं। एलिमेंट सेम होने का मतलब क्या होता है, जैसे A greater than B, A बराबर बी, ये एलिमेंट सेम होना हो गया दोनों उसमें। एलिमेंट बराबर होते हैं लेकिन दिखते नहीं है। जैसे यहाँ हो गया ए ग्रेटर देन बी, लिख दिया ए बराबर सी, और कहीं पर फिर अपने को साइड में दे दिया कि बी बराबर सी ही है, एक ही बात है बी और सी का, तो यहाँ बी लिख देंगे यहाँ, तो एक ही बात हो जाएगी। अब देखो ये अगर ध्यान नहीं देंगे इस पर तो ये तो दिख, दिख नहीं रहा है ना, एलिमेंट सेम नहीं है, लेकिन है तो एलिमेंट सेम ही अगर इसके बारे में बात करेंगे तो, क्योंकि बी और सी तो एक ही बात है, यहाँ सी लिख दो यहाँ बी लिख दो। यही खेल इस क्वेश्चन के साथ हुआ है शायद, हो सकता है, मतलब ये चेक करूंगा मैं, मेरा शक क्यों हो गया है इसके ऊपर। जहां भी बराबर ज्यादा होता है ना वहां शक चला जाता है एलिमेंट के साथ में। अब यहां देखो ए बराबर ए बी के, तो ए और बी एक समान बात ही हो गई, तो बी की जगह ए लिख दो या ए की जगह बी लिख दो, ए लिख दिया। फिर बोला वी बराबर एफ, वी और एफ एक ही बात है, वी की जगह एफ लिख दो चाहे एफ की जगह वी लिख दो, ये लो एफ लिख दिया, पता हो भाई एलिमेंट सेम हुए कि नहीं हुए, एफ है एफ है। अब यहां पर आइदर और कैसे लगता है, सबसे पहली कंडीशन एलिमेंट सेम है, जो अपने को देखने पड़े एलिमेंट सेम है भाई, दिख नहीं रहे थे बस एलिमेंट तो सेम है। ऐसा वाला जो क्वेश्चन होता है इसमें तीनों साइन होने चाहिए, less than greater than equal to. देखो लेस देन भी है, ग्रेटर देन भी, इक्वल टू भी है, तीनों साइन हो गए। तीसरी कंडीशन यहाँ पर क्या फॉलो करते थे अपन, ध्यान देना भाई, कोई नहीं सिखाएगा इस तरीके से, कई बार गलती हो जाती है, इसमें गलती नहीं होती बिल्कुल भी, कि मुझे एफ से ए भी जाना है और ए से एफ भी जाना है, दोनों बार में पहुंचना नहीं चाहिए, तब आइदर और होगा। तो मैं एफ से ए जाके देखता हूं, एफ से ए की ओर जाऊंगा, यहीं गेट बंद हो गया, नहीं पहुंच पाऊंगा। ए से एफ की ओर जाऊंगा, यहाँ गेट बंद हो गया, नहीं पहुंच पाऊंगा। तो ना तो मैं एफ से ए पहुंच पाया ना ए से ए पहुंच पाया, तीसरी कंडीशन ही फॉलो हो गई, सारी कंडीशन फॉलो हो गई। तो ये नाइदर नोर नहीं है भाई साहब, आइदर और है, गलती हो सकती है नाइदर नोर वाली, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, ऐसा क्वेश्चन अगर कभी कभार आ जाता है तो, होता नहीं है वैसा जनरली आरआरबी के एग्जाम में सिंपल पेपर आता है, लेकिन हो जाए तो ठीक है। चलो भाई, कभी कभार ऐसा हो जाता है तो ध्यान रखना है अपने को, जेड से के जे तक चलना है अपने को, कम से कम एक गेट पे बराबर साथ छोड़ना चाहिए, ठीक है। तो जेड से अपने को जे तक जाना है तो एल से आना पड़ेगा। अब मैं जेड से एल ही नहीं जा पाऊंगा तो फिर एल से जे कहाँ से जाऊंगा, फिर तो जा ही नहीं सकता मैं जेड से जे तक, ठीक है। मुझे जाना है के से आर तक, कहाँ जाना है, के से आर तक जाना है मुझे। तो के से बी आ गया, बी से एल आ गया और एल से आर चला गया। तो मैं चला गया कि नहीं चला गया? अब कई लोग गलती से ऐसे टिक कर देंगे, नहीं, ध्यान देना है, यहां बराबर नहीं है, जब बराबर नहीं होता है तो के से आर तक जाना है और कम से कम एक गेट पे बराबर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ तो देखो, यहाँ भी बराबर है, यहाँ भी बराबर है, यहाँ भी बराबर है, हर जगह बराबर, तो ये भी गलत है भाई। तो यहाँ ना इधर नोर होगा। ऐसे फंसने वाले क्वेश्चन आ जाते हैं कई बार। तो सिंपल टॉपिक है तो कई बार किसी शिफ्ट में देता है इनइक्वलिटी क्वेश्चन, किसी में नहीं देता है, तो जहां देता है वहां ऐसे फंस भी जाते हैं क्वेश्चन। ठीक है, चलो ए से वी तक जाना है मुझे और हर एक गेट पर बराबर होना चाहिए। ए से डी आ गया मैं बराबर है, डी से ओ आ गया मैं यहां भी बराबर है, ओ से वी आ तो गया मैं लेकिन यहां बराबर नहीं है, बराबर ने साथ छोड़ दिया तो गलत है। ठीक है जी, यहां आ जाओ भाई, पी से ओ आ जाओ, पी से ओ तक जाना है, हर एक गेट पे बराबर होना चाहिए। पी से चला पहले गेट पे बराबर ने साथ छोड़ दिया तो आगे जाने की जरूरत नहीं है, ये भी गलत है, तो ना इधर नोर होगा। उम्मीद है बात समझ में आई होगी। चलो भाई आ जाओ, डब्लू से एच तक जाना है, कम से कम एक गेट पे बराबर साथ छोड़ना चाहिए। डब्लू से टी गया, एच से डब्लू तक जाना है, सॉरी, तो जी से एच से जी आ गया, जी से के आ गया, के से टी आ गया, टी से डब्लू आ गया, आ गया मैं तो एच से लेकर डब्लू तक आ गया, और कम से कम इस गेट पे बराबर ने भी साथ छोड़ दिया तो सही हो गया। अब जाना है के से क्यू तक, हर गेट पे, हर गेट पर बराबर होना चाहिए। के से टी गया बराबर है, टी से डब्लू गया बराबर है, डब्लू से आगे गए जा ही नहीं पाया, गेट ही क्लोज हो गया, गलत हो गया। ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलोज। ठीक है भाई, ओनली कंक्लूजन फर्स्ट फॉलोज हो गया। नेक्स्ट आ जाओ, पजल का क्वेश्चन है एक, फटाफट से करते हैं। टाइम बेस्ड पजल है भाई, क्या बोल रहा है क्वेश्चन देखते हैं। Eight persons were born on two dates, fifteenth and twenty seconds of four different months. Example के तौर पर सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर इन सेम ईयर। ठीक है, इन चार महीनों की दो डेट पे आठ अलग अलग लोगों का जन्म हो रहा है। ठीक है, अब आगे की जो भी चीज़ें वही लिखूंगा मैं आगे की स्लाइड में, ये तो बेसिक चीज़ें तो अपन लिख लेंगे। ठीक है, तो टेबल बनाने के टाइम सिर्फ यही चीज़ लिखूंगा। आप टेबल फटाफट बना लीजिएगा, मैं थोड़ा आपके नोट सुंदर बन जाए इसलिए अच्छे से टेबल बना देता हूँ। चार महीने हैं, दो डेट है भाई, ये हो जाएंगे आपके चार महीने, इसमें हो जाएंगी दो डेट। ठीक है, मान लो एक दो केस बनते हैं तो एक केस, दो केस। महीने कौन से थे भाई? सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर।
सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, इनके दिन भी लिख दिया करो साथ साथ में कि इकतीस तीस इकतीस तीस। तारीख कौन कौन सी? पंद्रह और बाईस है ना, पंद्रह बाईस पंद्रह बाईस ऐसे सीक्वेंस में लिख देनी है अपने को, ठीक है। ये अपनी टेबल बन गई। अब आगे बढ़ेंगे अपन लोग इन्फॉर्मेशन के हिसाब से। पंद्रह बाईस ही थी ना, हाँ ठीक है। अब क्वेश्चन है two person were born between S and A, S और ए के बीच में दो व्यक्ति जन्मे हैं, तो लिख सकते हैं इसको। लेकिन आगे देखो एस के बारे में एक इन्फॉर्मेशन और है, तो एक बार इसको देख लेते हैं। S was born on even date in month having even number of days. Even number वाले दिन के महीने में, यानी कि सितंबर और नवंबर हो सकता है, इवन नंबर के महीने का दिन इसी में है, और इवन डेट पे, यानी कि यहाँ बाईस तारीख को है या वहां बाईस तारीख को, यहीं पे एस का जन्म हो रहा है, तो दो ही केस बन रहे हैं, या तो एस यहाँ आ जाएगा या एस यहाँ आ जाएगा। बताओ और कोई केस बन रहा है क्या? नहीं बन रहा। बोला एस और ए के बीच में दो लोगों का जन्म हुआ है, तो एक दो ए यहाँ आ जाएगा, एक दो ए यहाँ आ जाएगा, ठीक है। The number of persons born before A is one less than the number of persons born after B, ठीक है। तो ए से पहले जितने लोगों का जन्म हुआ है वो दो लोग हुआ है, वो बी के बाद में जो लोग जन्म हुए उनसे उससे एक कम है, तो ये दो है, तो वो बी के बाद वाले कितने होंगे? तीन होंगे। तो बी के बाद में तीन लोगों का जन्म हुआ तो बी यहाँ आएगा। इस वाले में देखो कैसे मैंने कहा ए के ऊपर एक दो तीन चार है, तो बी के नीचे कितने होंगे? पांच होंगे, तो बी यहाँ आएगा, तभी एक दो तीन चार पांच होंगे बी के नीचे। अगले लाइन क्या बोल रहे हैं? Q born just before B, ठीक है, क्यू का जन्म जस्ट बिफोर बी होगा, यानी यहाँ होगा। अब यहाँ जस्ट बिफोर बी तो पहले से ही एस बैठा हो तो कैच कैंसिल हो गया। And two person after R, ठीक है, Q born just before B and two person after R, R के दो पर्सन पे होगा ये, बाद पे होगा, तो एक दो पे हो जाएगा, आर यहाँ आ जाएगा। C born after D and before P, ठीक है, C born after D and before P, तो ये इनकी सीक्वेंस हो गया आने की, तीन ही जगह खाली है तो लिख दो इसी सीक्वेंस से, डी सी पी, ठीक है। बोल रहा है more than one person born between P and D, P और डी के बीच में एक से ज्यादा व्यक्ति का जन्म होगा, तो देखो एक से ज्यादा का ही हो रहा है, तो सही है, मतलब नहीं देता तो भी चलता है, ये अपना बन ही गया था। अब इसके ऊपर बेस्ड ये जो क्वेश्चन हैं ये सब लोग आप लोग खुद से करेंगे। अब आ जाओ, नोट्स में मिल जाएंगे आपको टेलीग्राम के अंदर, ठीक है, मैं सॉल्यूशन करा दिया, उसके बाद में कोई मुश्किल बात नहीं है। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि है डायरेक्शन का। आ जाओ भाई, क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन। डायरेक्शन में हमेशा आप लोगों को क्वाड्रेंट बना के ही करना है, ठीक है। क्वाड्रेंट बना के करोगे तो चीज़ें सही से क्लियरली दिखेंगी, क्लियरली मेंशन होगी। डायग्राम को साफ सुथरा बनाना है, जल्दी जल्दी बनाना है, लेकिन जल्दी जल्दी में ऐसे घिच पिच नहीं कर देना है कि पता ही नहीं चले क्या बना दिया, कहाँ पे क्या लिख दिया। लिखने का भी एक तरीका होता है, कहाँ पे क्या पॉइंट लिखते हैं कि बाद में जब हम लोग आंसर निकालें तो हमें खुद का तो पता लगे कि यहाँ पे ये लिखा था तो ये हुआ था।
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Point A is six metre to the north of point H. ठीक है, तो मान लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट ये यहाँ है। अब देखो कई लोग एच यहाँ लिख देंगे, ये इधर अगर लाइन खींचनी पड़ेगी तो फिर कटेगा कि नहीं कटेगा। इस तरीके से खींचना है कि कहीं भी लाइन जाए दिक्कत आए, तो एच को यहाँ लिख दिया, एक पॉइंट माना मैंने starting point H. Point A is six metre to the north of point H, तो एच से नॉर्थ में मानूँगा पॉइंट ए को, तो नॉर्थ डायरेक्शन ये है, तो पॉइंट ए ये हो जाएगा। कितने मीटर पे? छह मीटर पे। अब मैं ए को देखो यहां लिखूंगा, यहां थोड़ा नीचे, ताकि इधर लाइन जाए, इधर लाइन जाए, इधर लाइन जाए, ए कहीं बीच में दिक्कत ना दे, लिखा हुआ साफ दिखता रहे मुझे। ऐसे नहीं कि ऊपर से लाइन चली गई, ए के ए को यहीं लिख दिया, ऊपर से लाइन चली गई, पता ही नहीं चल रहा ए था बी था क्या था, तो वो काम नहीं करना है, उससे भी कई बार बड़ी दिक्कतें हो जाती हैं। छोटी छोटी बातें लेकिन ध्यान में रखने लायक बातें हैं ये। Which is eight metre to the east of point B. ठीक है, ये जो एच है ना बी से आठ मीटर ईस्ट के अंदर है, ईस्ट डायरेक्शन ये होगी, तो एच किसी के ईस्ट में होगा वो ऐसे होगा कि नहीं होगा, इसका मतलब बी कहीं ना कहीं यहां आएगा। अब देखो छह मीटर इतना बनाया है तो छह से बड़ा दिखना चाहिए आठ मीटर लगभग, तो यहां से बना देते हैं, ये हो गया आपका बी। कितना मीटर है ये? आठ मीटर है, तो बी के बताओ ईस्ट में हुआ कि नहीं हुआ, एच हो गया ना। Point B is five metre to the north of point F. B को नॉर्थ में होना है तो ऐसे होना है एफ के, ठीक है, पांच मीटर, तो एफ कहीं ना कहीं इधर आएगा तभी बी हो पाएगा, तो एफ को यहां लिख दिया और ये पांच मीटर है, तो एफ के पांच मीटर नॉर्थ में हो गया कि नहीं हो गया, बी हो गया। Point E is nine metre to the north of point D. ठीक है, अब आपको ना तो ई का पता ना डी का पता, कहीं कुछ है तो बाद में देखेंगे इसको, इस लाइन को एक बार छोड़ दो यहीं पे। फिर क्वेश्चन मिला and eight metre to the east of point F. अब एफ अपने पास है तो यहां से देखेंगे, ई के बारे में बोल रहा है, ये एंड हमेशा फर्स्ट पर्सन को बताता है, तो ई के बारे में बोल रहा है, ई जो है ना वो eight metre to the east of F. ठीक है, आठ मीटर ईस्ट में होगा एफ के कोन ई, ईस्ट का मतलब इधर। अब देखो जब भी ऐसे लाइन बनाते हो आप, ऊपर पहले से लाइन बनी हुई तो जितना बना रहे हो देखना उस हिसाब से बनाना है। ऊपर आठ मीटर इस क्वाड्रेंट पे आ, मतलब काट रहा था, तो ये वाला आठ मीटर भी जाके यहीं एकदम इसके सीध में काटेगा, इसीलिए क्वाड्रेंट बनाते हैं ताकि अपने को पता रहे। ये हो गया आठ, और ये कौन सा पॉइंट होगा भाई, ई पॉइंट होगा। ठीक है, तो ई पॉइंट को यहां पर क्या बताया था, एफ के आठ मीटर ईस्ट में। फिर यहाँ क्या बोला था, point E is nine metre to the north of point D. E जो है डी के नौ मीटर नॉर्थ में, तो नॉर्थ ऐसे होगा, तो नौ मीटर मान लेते हैं यहाँ कहीं होगा, तो डी के 9 मीटर नॉर्थ में ई हो गया कि नहीं हो गया? हो गया। Point G is 5 metre to the north of point J. अब जी और जे दोनों का ही नहीं पता अभी तक, तो एक बार हटाते हैं इसको, आगे बढ़ते हैं। पहले बोला point D is 4 metre to the east of G. ये जो डी है ना वो ईस्ट में होगा जी के 4 मीटर, तो डी को ईस्ट में होना है तो ऐसे होगा कि नहीं होगा, और 4 मीटर मतलब इसका लगभग मिड सा आएगा, तो 4 मीटर ये आ जाएगा पॉइंट जी। तो जी से 4 मीटर ईस्ट में हो गया कि नहीं हो गया, डी हो गया। फिर बोला था G is 5 metre to the north of J. G जो है ना 5 मीटर नॉर्थ में होगी जे के, इसका मतलब जे नीचे होगा कहीं ना कहीं पे, तो मान लेते हैं जे यहां पर है, ये हो गया जे, सॉरी, और ये कितने मीटर बोला है इसने, 5 मीटर। ये आपका डायग्राम बन गया भाई, एकदम प्यारा सा, उम्मीद है समझ में आया होगा। अब इसके और बेस्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखेंगे। In which direction point E is with respect to point A. A के रेस्पेक्ट में ई की डायरेक्शन क्या है। अब जब भी किसी के भी रेस्पेक्ट में डायरेक्शन पूछे वहां पे ऐसे क्वाड्रेंट बना दो, ए का ये और ए के रेस्पेक्ट में ई की डायरेक्शन ये कौन सी है भाई, नीचे की साइड में कौन सी डायरेक्शन, साउथ डायरेक्शन है। तो ए के रेस्पेक्ट में ई की कौन सी डायरेक्शन होगी, साउथ डायरेक्शन होगी। What is the shortest distance between D and J? D और जे के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितनी है, ये रहा डी और जे, ये 90 डिग्री का एंगल है, तो ये क्या है 90 डिग्री के सामने वाला हाइपोटेनियस है, ठीक है, इसलिए ये हाइपोटेनियस इज इक्वल टू क्या होता है, अंडर रूट बेस का स्क्वायर पाइथागोरस प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, सबको पता है। तो आपका जो जेडी होगा ये क्या हो जाएगा, 5 का स्क्वायर 25, 4 का स्क्वायर 16, तो अंडर रूट 41 होगा कि नहीं होगा, तो ये आ जाएगा आपका अंडर रूट 41। नेक्स्ट आ जाओ भाई, what is the total distance from point E to point J. अब देखो वो शॉर्टेस्ट पूछा था, ये टोटल पूछ रहा है ई से जे तक, ई से जे तक टोटल डिस्टेंस पूछ रहा है, ठीक है। तो आप ई से जे तक टोटल डिस्टेंस कैसे निकालोगे, शॉर्टेस्ट नहीं पूछ रहा है, शॉर्टेस्ट पूछता तो ये निकालते, टोटल पूछ रहा है, तो 9 4 13 और 5 18, ये टोटल ऐसे ऐसे गिननी पड़ेगी अब टोटल पूछा है तो, तो कितनी होगी, 18 हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। Four among the following 5 pairs are alike in a certain manner and related to group, which among the following does not belong to that group. ठीक है, इनमें से 4 एक जैसे, एक थोड़ा सा अलग है, तो थोड़ा डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। देखो भाई ए एफ ई जी, मैं वहीं लिखूंगा इसको, ए एफ ई जी, ओ भाई तीन ऑप्शन और थे ना, D J B D E J, D J B D E J, ठीक है। अब इनको देखो एक बार आप ध्यान से कि भाई ये क्या किस किस चीज को दर्शा रहा है, तो देखेंगे भाई ए एफ, ये रहा ए और इसके इधर एफ है, ऐसे डायरेक्शन बना के छोड़ देना। ई जी, ई ये रहा, इसके इधर जी है, तो ये लाइन पूरी खींचने की जरूरत नहीं, मतलब देख लो कि इस तरीके से लाइन आ रही है। डी जे, डी जे भी इसी तरीके से लाइन आ रही है तिरछी। B D, B O D, B O D की ऐसे लाइन आ रही है। ई जे और ई जे की भी ऐसी लाइन आ रही है, ठीक है। अब मुझे बताओ सबकी लाइनें ऐसे ऐसे आ रही हैं, एक की लाइन ऐसे आ रही है बी डी की, तो वही अलग है, बस उनके डायरेक्शन अलग है, तो बी डी, ठीक है। तो ये तरीका होता है सॉल्व करने का। नेक्स्ट आ जाते हैं, एक यहाँ पर फिर से पजल दी हुई है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखते हैं, कैटेगरी बेस्ड पजल है ये। Nine persons are selected in three different department of a company, marketing, HR and finance. तीन डिपार्टमेंट है, मार्केटिंग, एचआर और फाइनेंस। तीनों डिपार्टमेंट के अंदर क्या निकली हुई है, वैकेंसी निकली हुई है, ठीक है। नौ लोग अलग अलग इस पर सिलेक्ट हुए हैं इन वैकेंसीज, मान लो मतलब नौ लोग सिलेक्ट हुए हैं इन तीन डिपार्टमेंट के अंदर, किसी कंपनी के अलग अलग तीन डिपार्टमेंट में, मार्केटिंग, एचआर, फाइनेंस, नौ लोग हैं, तीन डिपार्टमेंट है। At least two but not more than four person are selected in the same department. इसका मतलब ये है कि एक डिपार्टमेंट में एटलीस्ट टू का मतलब हो गया कि दो लोग हो सकते हैं, तीन लोग हो सकते हैं, चार लोग हो सकते हैं, ठीक है। एक नहीं हो सकता, पांच नहीं हो सकता, इस तरीके से नहीं हो सकते, दो से लेके चार के बीच में हो सकते हैं, दो से कम नहीं और चार से ज्यादा नहीं। अब क्या देखो, कई लोग क्या करते हैं, जैसे कैटेगरी बेस्ड पजल है तो इसमें तीन डिपार्टमेंट है और इसमें अलग अलग लोग रहते हैं, नौ लोग रहते हैं, तो लोग नौ लोगों का टेबल बना लेंगे। कभी भी ऐसा मत करना। अगर कम वेरिएबल का पजल है, जैसे इसमें तीन डिपार्टमेंट कम वेरिएबल है, नाम भी नौ होंगे, ठीक है ना, तो उसी तीन में ही टेबल बना दिए। तो कैसे बनाएंगे टेबल, सबसे पहले टेबल बना देता हूँ मैं। देखो भाई तीन डिपार्टमेंट है ना, तीनों डिपार्टमेंट बना दिए मैंने, ठीक है जी। तो यहाँ पे मान लो एक दो केस जितने ही बनेंगे बना देंगे। तीन डिपार्टमेंट कौन कौन से हैं भाई, अपना एक डिपार्टमेंट है मार्केटिंग, एचआर, फाइनेंस, एक हो गया मार्केटिंग, एक हो गया एचआर, एक हो गया फाइनेंस।
ठीक है, ये आपके क्या हो गए, डिपार्टमेंट हो गए। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखते हैं। You selects only with S but not in marketing department. Question ने ऐसे बोला you select with only with S, इसका मतलब और कोई नहीं आएगा, यू और एस दोनों ही रहेंगे, इस जिस भी डिपार्टमेंट में रहेंगे दो ही रहेंगे, ओनली बोलते वहीं फिक्स हो जाती है चीजें। ठीक है, तो you selects only with S but not in marketing department, तो दो ही केस बनते हैं, डिपार्टमेंट बचे एचआर और फाइनेंस। ठीक है, तो आपका यू और एस, तो इनके बीच ऐसे गोला मार दे मतलब दो ही लोग आएंगे, तीसरा आएगा ही नहीं इसमें। यू और एस ऐसे दो केस बने, या तो एचआर में या फाइनेंस में, कोई मार्केटिंग मना कर दिया उसने। V and Q are selecting in the same department but not with R. V और Q साथ में आएंगे, ठीक है, एक साथ आएंगे, लेकिन आर के साथ नहीं आएंगे। तो ये साइड में लिख दिया, अभी पता नहीं है वी और Q कहाँ आ सकते हैं। T select in the marketing department, T अपना मार्केटिंग डिपार्टमेंट में रहेगा। W and X select in the same department, तो W और X भी अपना सेम डिपार्टमेंट में रहेंगे। R neither select in marketing nor in HR, R ना तो मार्केटिंग में ना एचआर में, इसका मतलब आर फाइनेंस में, तीन ही तो डिपार्टमेंट है कुल मिला के। P does not select in the same department as W, P W वाले डिपार्टमेंट में नहीं होगा, जैसे ये इधर इनके डिपार्टमेंट में नहीं होगा, साथ साथ में नहीं होंगे ये भी। ठीक है, इसका ये डब्बा हटा देना वरना ये कंफ्यूजन नहीं हो जाएगी, ओनली टू तो नहीं है। ठीक है, X select neither in HR department nor with P, X HR department में भी सिलेक्ट नहीं होगा और पी के साथ भी सिलेक्ट नहीं होगा। ठीक है, एक्स आपका एचआर डिपार्टमेंट में भी सिलेक्ट नहीं होगा और एक्स आपका पी के साथ भी सिलेक्ट नहीं होगा। वो तो वैसे ही पता है एक्स पी के साथ वैसे सिलेक्ट नहीं होगा, क्योंकि डब्ल्यू के साथ नहीं होगा तो पी के साथ कैसे सिलेक्ट हो जाएगा। अब एक बात बताना मेरे को ध्यान से, इस आर के साथ वी और क्यू नहीं आ सकते, तो वी और क्यू क्या यहां आ सकते हैं? यहां तो वैसे ही नहीं आ सकते, तो दोनों ही रहेंगे भाई, किंग है भाई अपने यहाँ के, दोनों ही रहेंगे क्योंकि ओनली बोल दिया है। तो वी और क्यू के लिए एक ही जगह बचती है, वी और क्यू यहाँ। इसमें देखना भाई ये, अच्छा आर इसमें क्यों नहीं लिखा, आर के बारे में कुछ बोला था ना, R neither select in marketing nor in HR, तो आर फाइनेंस में रहेगा, तो आर तो यहाँ आ ही नहीं सकता, तो ये तो केस पहले ही कैंसिल हो गया। इसमें आर यहाँ आर आ नहीं सकता, यहाँ ये आने नहीं देंगे, यू एस दोनों ही रहेंगे, तो ये तो पहले ही कैंसिल था केस। ठीक है, यही आ जाता है। मैं सोचा काटा क्यों नहीं इसको, बस काटना ही भूल गया मैं। इतना काम हो गया यहाँ पर अपना। अब एक बात बताओ, क्या ये डब्ल्यू एक्स दोनों एक साथ आएंगे? क्या ये इस डिपार्टमेंट में आ सकते हैं? तो पांच हो जाएंगे, चार से ज्यादा हो ही नहीं सकते, इसमें वैसे नहीं आएंगे। इसका मतलब डब्ल्यू और एक्स यहाँ आएंगे।
अब डब्ल्यू एक्स के साथ पी नहीं आएगा, पी यहाँ भी नहीं आएगा क्योंकि यहाँ नहीं देंगे, तो पी यहीं आएगा क्योंकि ये दोनों अकेले रहेंगे, तो यहाँ चार, ये तीन, दो, ऐसे लोग रहेंगे, ठीक है, अलग अलग डिपार्टमेंट में। अब इनके ऊपर बेस छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं, तो इनके आंसर आप लोग कर लोगे, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों को होमवर्क में देता हूं मैं, ठीक है। तो मैं इसमें एक हिंट बता देता हूं आपको, आंसर बता देता हूं। इसमें दो वर्ड बनेंगे, जो भी ये बोल रहा है ना उसके दो वर्ड बनेंगे, ठीक है। तो आंसर इसका होगा जेड, ठीक है। आपको कमेंट करना है कौन कौन से दो वर्ड बनेंगे, ठीक है। ये बोल रहा है कि चार लेटर पांच लेटर ऐसा कुछ मिला के दो वर्ड बनाएगा ये, ठीक है। तो वो आपको वर्ड कमेंट करने हैं, तो ये आसान भी हो जाएगा आंसर देने के लिए। तो देखते हैं कितने लोगों का सही आंसर आएगा, ठीक है भाई। तो आज के लिए रीजनिंग के पेपर में इतना ही। उम्मीद है ये पेपर आप सभी बच्चों के लिए हेल्पफुल साबित होगा और आप लोग ऐसे ही देखते रहिए, अच्छे से तैयारी करते रहिए। और जो भी आपको लगे कि सर ये वाली चीज़ करा दीजिए अगर, तो कमेंट करके बताया करिए, मैं ज़रूर से आपके कमेंट्स पढ़ूंगा। आजकल तो मैं रिप्लाई भी करने लग गया हूँ, देखो बहुत सारे कमेंट्स के, ठीक है। तो मैं आपके कमेंट्स पढ़ूंगा, उसमें जो भी अच्छे सजेशंस होंगे उसके हिसाब से हम लोग आगे के लेक्चर्स प्लान करेंगे। पे, सुपर कॉन्सेप्ट सीरीज़ के साथ पेपर की सीरीज़ भी चलती रहेगी, ठीक है। कभी पेपर कभी सुपर कॉन्सेप्ट सीरीज़, तो इसी तरीके से अपन लोग आगे बढ़ते रहेंगे, अच्छे अच्छे लेक्चर्स आते रहेंगे। बाकी मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, वहाँ से आप पुराने लेक्चर्स में कॉन्सेप्ट यूट्यूब से सीख सकते हो। बाकी आप हमारे बैचेज वगैरह में आ ही सकते हैं, वहाँ पे हम पूरा लाइव पढ़ाई रहे हैं। और अगर आपको ये पेपर ऐसा का ऐसा क्लास नोट्स के रूप में चाहिए तो आप लोग क्या करेंगे, टेलीग्राम ज्वाइन करेंगे, वहाँ पे जाके आपको इस क्लास के बाद में तुरंत वो क्या मिल जाएंगे, नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है जी। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।